तक जो किसानों का और सरकार से तालमेल नहीं बना और ये आंदोलन धरना और
तालमेल क्यों नहीं बन रहा है? कारण क्या है?
इसी वजह से हम लोग किसान आयोग की मांग कर रहे हैं कि भारत सरकार
मंतर पे आप देख सकते हैं भारतीय किसान यूनियन किसान सरकार धरना प्रदर्शन, यानी कि इन किसानों का जो है यहाँ पर धरना प्रदर्शन चल रहा है। इनकी कुछ डिमांड्स हैं सरकार से। आइए क्या इनकी डिमांड्स हैं, इनसे ही जानते हैं। साथ राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं पवन कश्यप जी, इन्हीं से जानते हैं क्यों आए हैं नई दिल्ली के जंतर मंतर। आप क्या डिमांड्स हैं, आखिर आपको क्यों लगा कि हमें जंतर मंतर जाना चाहिए और प्रदर्शन करना चाहिए?
देखिए मैडम, ज़्यादातर अभी तक हुआ है कि जंतर मंतर एक ऐसी पवित्र जगह है कि यहाँ से बहुत सी चीज़ों की डिमांड उठाई जाती रही और मांग उठाई जाती रही। तो आज हमारा संगठन आदरणीय प्रधानमंत्री महोदय जी से किसान आयोग के गठन की मांग करता है।
उससे क्या होगा?
उससे आयोग से ये होगा कि जो किसानों में भ्रम है कि सरकार हमारे लिए काम नहीं कर रही है, सरकार हमारे लिए योजनाओं का लाभ नहीं दे रही है, या जो पीड़ित किसान है, गरीब मजदूर किसान है, जो कि समस्याओं से, से जूझ रहा है, तो जो कमेटी बनेगी, क्योंकि हालांकि जो महिला आयोग जैसे जिस तरह बनता है तो वो महिलाओं पर काम करता है, महिला सुरक्षा पर काम करता है, तो किसान आयोग जो है, किसान आयोग की कमेटी गठित होगी, जो कमेटी सरकार से सीधा वार्ता कर सकेगी और किसानों की समस्याओं का समाधान हो सकेगा।
कुछ चीज़ें ऐसे भी ये सुनने में आई है कि टोल टैक्स की भी आप लोगों को दिक्कत का सामना करना।
देखिए, जो किसानों की अहम समस्या टोल टैक्स की भी है, क्योंकि किसान गाड़ी रखना तो मजबूरी हो गई है। जिस तरह मोबाइल फ़ोन एक जनता की जो है डिमांड है और ज, ज, जनता को मोबाइल फ़ोन रखना ज़रूरी है, उसी तरह जो फोर व्हीलर गाड़ी है वो भी हर व्यक्ति के पास लगभग है। तो जो टोल टैक्स, अत्यधिक टोल टैक्स लिया जा रहा है, उससे किसानों की कमर टूट रही है। उनका रोज़मर्रा का खर्चा इतना महंगा है, ऊपर से किसानों को जो टोल देना पड़ता है, उसके लिए हम लोगों ने आदरणीय प्रधानमंत्री महोदय जी से डिमांड की है कि जो टोल टैक्स है उसमें कुछ कम किया जाए, उसमें कमेटी बनाई जाए जिससे किसानों को कुछ राहत हो सके।
गन्ना के बारे में क्या कहेंगे कि गन्ना की जो लागत होती है वो आप लोगों को पूरी नहीं मिल पाती है और कई बार तो पेमेंट ही नहीं आता।
देखिए, गन्ना के डिमांड के लिए हम लोग लगातार आवाज़ उठा रहे हैं शासन प्रशासन से, और गन्ने का जो लागत का मूल्य है वो बढ़ाया जाना चाहिए। जिस तरह किसान खेतों में मजदूरी करता है, काम करता है, दिन रात मेहनत करता है, लेकिन उसकी फसल का वाजिब मूल्य उसको नहीं मिल पाता। तो गन्ने का मूल्य हो या धान का मूल्य हो या गेहूं का मूल्य हो, वो बढ़ाया जाना चाहिए, जिससे कि किसानों की समस्याएं, जो लागत मूल्य के लिए किसान कह रहे हैं कि हमारी फसल का लागत मूल्य नहीं मिला, तो वो मूल्य बढ़ाया जाना चाहिए, मजबूत होगा।
लेकिन अलग अलग संगठन है ना सर उनके, उन लोगों को क्यों नहीं आप लोग साथ लेकर?
संगठन हम लोग देखिए जो मांग है सरकार तक पहुंचाते हैं और सरकार हमारी समस्याओं का समाधान करती है।
अगर ये डिमांड्स आपकी, आप जो कह रहे हो किसान आयोग जो है बनना चाहिए, वो उस पर सरकार नहीं सुनती है, तो फिर अब अब आगे क्या करें?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है, हम लोगों ने अ, सरकार को समर्थन दिया दिया था और अ, कई स्टेटों में समर्थन दिया और इस आ,
कहीं ना कहीं अगर अगर हम बात करें यूपी के चुनाव की तो बिल वापस के वजह से ही आप कहना चाहते हैं कि यूपी में बड़ी मात्रा में जीत।
हाँ, वो तो किस देखिए जो चुनाव में जीत हुई वो तो आप देख ही सकते हैं, जनता भी जानती है, सरकार भी जानती है। और हम लोगों ने प्रोटेस्ट भी किया, सहयोग किया, लेकिन आज जो ज़रूरत पड़ गई किसानों की मांग को लेकर तो आज दिल्ली आना पड़ा। अगर सरकार नहीं पूरा करती है तो हम लोग फिर आंदोलन करेंगे, फिर यहाँ बैठेंगे।
कैसा आंदोलन होगा? ऐसा ही होगा जैसे कि पहले टिकैत जी जिस तरीके से लेके
इससे इससे बड़ी संख्या में देखिए हम लोग शांतिपूर्ण करेंगे, जनता का सहयोग मांगेंगे, किसानों का सहयोग मांगेंगे और हमें किसानों का सहयोग लगातार मिल रहा है। हमारे साथ कई राज्यों को लोग यहाँ पर आए हुए हैं, जो कि हमें हम बारह राज्यों से लोग यहाँ पर एकत्र हुए हैं।
कितने राज्यों से आए, सभी का समर्थन।
सभी का समर्थन है और सब लोग हमारा सहयोग कर रहे हैं।